हेलो दोस्तों दोस्तों Before Trilogy का पार्ट वन before sunrise नाम की मूवी मैंने आज रात को देखी थी। 1995 की रोमांटिक ड्रामा फिल्म है, hindi में अवेलेबल नहीं है। एक घंटा इकतालीस मिनट मूवी की लेंथ एंड इस ट्रायोलॉजी में दो पार्ट और हैं एंड उनके नाम है before sunset and before midnight. Part one मैंने देखा था, बहुत कुछ सुन रखा था, बहुत एक्साइटेड भी था मैं मूवी को देखने के लिए एंड भाई मूवी को देखकर मज़ा आ गया था। एंड सबसे जो ग्रेट चीज़ मुझे यहाँ पर इस फिल्म में लगी थी वो थी ये थी इन दोनों की परफॉर्मेंसेस, इन दोनों का स्क्रीन प्रेजेंस, इन दोनों की केमिस्ट्री एक दूसरे के साथ जो जिस तरीके से इन दोनों की केमिस्ट्री को गढ़ा गया है, बुना गया है, वो देखने में कमाल था। ट्रीट टू वॉच था, बेहतरीन था। हाँ ये ज़रूर है कि मिडल में मूवी थोड़ा बोर करेगी क्योंकि यहाँ पर चीज़ें कहानी के नाम पर उतना कुछ खास नहीं हो पाते हैं, सिंपल सी चीज़ें होती हैं, कैजुअल कॉन्वर्जेशन होती हैं जैसे कि किसी भी दो लोगों के बीच में होती होंगी, बिल्कुल सिंपल। एंड मैं तो ये सोच रहा था कि डायलॉग डायलॉग राइटर का काम इस फिल्म में था भी कि नहीं था, क्योंकि उन दोनों के बीच में जो बातें हो रही वो बिल्कुल कैजुअल है, बिल्कुल साधारण सी हैं, बिल्कुल सिंपल सी हैं, कुछ भी वहाँ पर अलग नहीं है, कुछ भी बहुत नया नहीं है। एंड पता नहीं डायलॉग राइटर ने कुछ लिखा भी होगा कि नहीं लिखा होगा। एंड उन कैजुअल कॉन्वर्जेशन के बीच में लंबी लंबी बंटिक शॉट्स यहाँ पर चलते रहते हैं, दोनों बातें करते रहते हैं। एंड कहानी यूँ है इस मूवी की कि दो लोग हैं, एक लड़का है एक लड़की है, एंड दोनों टीनेजर ही लगते हैं उस फिल्म में। तो देखकर ऐसे लगता है कि दोनों टीनेजर ही होंगे या बीस बाईस साल की उम्र रही होगी। जीव और सलीन, लड़के का नाम जीव है, लड़की का नाम सलीन है। एंड दोनों ट्रेन पर मिलते हैं, एक ट्रेन पर यूरो यूरेल ट्रेन पर मिलते हैं जो यूरोपियन कंट्रीज में घूमती है। दोनों ट्रेन पर मिले, बातचीत हुई एंड दोनों वियना में ट्रेन से उतर जाते, वियना में घूमते हैं, एक्सप्लोर करते हैं एंड आपस में सिंपल सी बातें करते हैं, जैसे कि उनकी ज़िंदगी के बारे में, उनकी रिलेशनशिप के बारे में, उनके पेरेंट्स के बारे में, प्यार के बारे में एंड उनकी सेक्सुअल डिज़ायर्स के बारे में, फ्यूचर के बारे में एंड तमाम बातें जो वो कर सकते हैं, जो भी सिंपल सी जो बातें होती हैं वो तमाम बातें ये लोग करते हैं। एंड उसके अलावा प्यार, मोहब्बत, ज़िंदगी, सेल्फ डिस्कवरी जैसी चीज़ों पर भी यहाँ पर काम किया गया है। तो ये है मूवी में कहानी के नाम पर। एंड अंत आते आते मैं ये सोच रहा था जब मूवी मिडिल में चल रही थी कि मैं क्या देख रहा हूँ एंड क्यों देख रहा हूँ, मेरा बीच में छोड़ने का मन कर रहा था। अब रात को मैंने मूवी देखी तो छोड़ने का मेरा मन भी किया एक दो बार कि मैं इसको छोड़ दूँ, क्यों देख रहा हूँ, लेकिन फिर किसी तरह से मैंने मूवी ख़त्म की, बड़ी मुश्किल से ख़त्म हो पाई, लेकिन ख़त्म होते होते आप पूरी तरह से एंगेज हो जाओगे क्योंकि उन दोनों के बीच की जो केमिस्ट्री है वो ग्रेट है, बेहतरीन तरीके से उसको प्रेजेंट एग्जीक्यूट किया गया है, स्क्रीन पर दिखाया गया है कमाल के तरीके से। एंड जैसे जैसे फिल्म खत्म होती जाएगी आप इस मूवी में इन्वेस्ट होते चले जाओगे। एंड उसके बाद जब मूवी खत्म होती है तो आपको एक्साइटमेंट होने लगेगी कि मुझे सेकंड पार्ट भी देखना है। रात को एक बजे मैंने मूवी खत्म की थी एंड अभी दस बज चुके हैं, तो रात को मेरा मन कर रहा था कि मैं इसका सेकंड पार्ट भी अभी प्ले कर दूँ, लेकिन अब रात थी इसलिए मैंने छोड़ दिया। तो भाई मुझे एक्साइटमेंट है सेकंड पार्ट को लेकर भी कि वो कुछ कमाल का होने वाला है, कुछ ग्रेट होने वाला है। एंड उसके अलावा यहाँ पर लंबे लंबे मोनोलॉग हैं, लंबे लंबे डायलॉग हैं, लंबे लंबी कॉन्वर्जेशन हैं, लंबे लंबे टेक्स हैं एंड ये सारी चीज़ें इस फिल्म में हैं। तो भाई देखकर मूवी को मज़ा आ गया था। हालांकि कहानी के नाम पर उतना कुछ ग्रेट, उतना कुछ आउट ऑफ the box नहीं है, लेकिन कैरेक्टराइजेशन, कैरेक्टर्स, एक्टर्स, परफॉर्मेंसेज एंड उनका स्क्रीन प्रेजेंस, उनकी केमिस्ट्री, उनका बीच का रिलेशनशिप एंड दोनों के बीच में धीरे धीरे जब आपस में मिले हैं, शहर में घूम रहे हैं, तो धीरे धीरे प्यार भी होता है। एंड उनके बाद, उसके बाद जो मज़ा आएगा आपको इस मूवी को देखने का, जो एक्सपीरियंस होगा, जो आप ख़त्म होने के बाद जब आप छोड़ दोगे कि मूवी ख़त्म हो गई है, फिर भी आपके दिमाग में ये मूवी चलती रहेगी कि आपने कुछ देखा। मिडिल में थोड़ा बोर करेगी, वो ज़रूर एक इशू है। उसके अलावा तो इस फिल्म में मुझे तो कोई भी खास इशू देखने को नहीं मिला। तो ये है भाई, मूवी नहीं देखी है तो जाके देख लो। एंड उसके अलावा मतलब मैं क्या ही कहूँ, ग्रेट एक्सपीरियंस रहा है, बेहतरीन एक्सपीरियंस रहा है, तो जाके देखो। नहीं देखी लिख के बताना एंड देखिए लिख के बताना। बाकी लाइक शेयर सब्सक्राइब भी करना चैनल को, वीडियो को। And four stars out of five इस मूवी के लिए। हाँ, फिल्म में कुछ किसिंग सीन्स हैं, बस ये है। बाकी चाहें तो फैमिली के साथ ऑफकोर्स देख पाएंगे। एंड मुझे तो मज़ा आ गया एंड मैं सेकंड पार्ट भी देखूंगा एंड रिव्यू करने की कोशिश भी करूंगा। अच्छा लगेगा तो मैं डेफिनेटली रिव्यू भी करूंगा। सो, मेरी नज़र में एक मस्ट वॉच फिल्म है, जाके ज़रूर देखनी चाहिए एंड देखी है तो लिख के बताना। एंड हाँ, मूवी को तसल्ली से देखना, क्योंकि कोई इंटेंसिटी, कोई एक्साइटमेंट कुछ भी ऐसा नहीं है कि मसाले के नाम पर कुछ ग्रेट इस मूवी में देखने को मिले जो आपको हुक एंड बुक करके रख पाए। आपको खुद ही देखनी पड़ेगी एंड पूरी तसल्ली के साथ देखनी पड़ेगी। तो देखना जरूर, एंड तक देखना एंड फिर लिख के बताना कि आपका एक्सपीरियंस क्या रहा। सो फोर आउट ऑफ फाइव इस मूवी के लिए देखिए, लिख के बताना। बाकी लाइक सब्सक्राइब भी करना चैनल को, video. And this is NiteshAnand signing off, thank you.